हाई एवरीवन मॉस्ट वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल इवेन कुमार मैसलवर डियर एश्टुडेंट्स तुड़े आवर टॉपिक इज इंडिफिनिट इंटिग्रेशन शॉटकर्ट ट्रिक्स पैटर्ड फाइब आज का जो हमारा टॉपिक है वह है इंडिफिनिट इ हम लोग फर्मुला को याद रखेंगे और उस पर अधारित प्रोब्लम को बहुत फास्ट हम लोग स्वाल कर सकते हैं दरसल स्वाट कर ट्रिक्स होता कुछ नहीं है बस कोस्चन बेस्ट कोस्चन होता है कोस्चन बेस्ट कोस्चन होता है आप कुछ खास तरह के क्वेस्चन क क्या करते हैं कि solve करके एक फर्मूला generate कर देते हैं और फिर उस question पर अधारित question को बहुत fast solve करते हैं तो वही आपको shortcut tricks हो जाता है तो एक किसी question को generalize कर दिया जाता है और generalized formula पर हम लोग दियेवे problem को solve करते रहते हैं और वह हमारे लिए shortcut trick होता है तो आईए देखे हम लोग कौन सा formula है तो formula है आपके पास e to the power ax and sine of bx plus c dx अब ये आपके पास formula है तो बना सकते हैं integration by parts का use करके हम इसको solve कर सकते हैं उसमें हमको एक लंबा समय लगता है तो उत्मा नहीं करके direct इसके result पर हम लोग आएंगे a square plus b square and यहां पर आपको लिखा जाएगा ये a sin bx plus c जो है वही and minus b cos bx plus c है यहां और फिर last में आपको एक constant integral constant है ठीक उसी तरह second formula आपके पास e to the power ax and cos of bx plus c है dx अब इसका भी formula वही से ही देखिए a square plus b square and a cos bx plus c and minus a cos bx plus c minus यहां पर रिखेंगे b sin plus हो जाएगा ये ठीक है plus b sin and bx plus c और last में आपको ये c हो गया ये दो formula आपको हम लिख दिये हैं और इस दो formula पे अधारित problem आपको दिया जाएगा दरसल ये खुद में एक question है हम लोग किसी जगह पी भी ये basic formula के तौर पर नहीं पड़ते fundamental formula के तौर पर हम इसको नहीं देखे हैं सीधे-सीधे inverse process of differentiation ये नहीं है इसको integration by parts से पिले solve किया गया तो ये formula generate हुआ ये repetition बाला है इसको i मानिएगा फिर solve कर या तो फिर से i आ जाएगा तो वो आगे बढ़कर के ये solve होता है तो उसको हम solve नहीं करके direct आपको result लिख दिया अब इस पर problem देखिए problem अगर हमको कहीं देदिया e to the power 3x into cos है ना into cos 4x plus 5 ऐसे दे दिया and dx अब हमको इसका जबाब देना है ठीक है हमको इसका जबाब देना है तो कैसे देंगे तो देखिए बहुत आसान है क्या करेंगे आप ऐसे दिखेंगे e to the power 3x and नीचे a square plus b square एक जगा 3 and b जगा 4 25 and यहाँ पर लिखेंगे a to 3 and देखिए इस cos है तो cos का पुम्रा लगाएंगे क्या लिखेंगे 3 cos 4x plus 5 and plus b के जगा 4 and sin 3x plus 5 एना and last में यह c जबाब हो गया बन गया यह question ठीक उसी तरह e to the power अगर 2x है and sin of 3x plus 4 है dx तो क्या लिखाएगा अगर यहाँ minus b है तो उससे कोई फरक नहीं परता तो 2 यहाँ पर देखिए e to the power पहले 2x लिख दीजिए and 2 का square and 3 का square 13 हो गया add करके and bracket के अंदर यह दिखाएगा a तो 2 shine 3x minus 4 and यहाँ पर आपको minus फिर इसका यहाँ पर 3 आ जाएगा and cos 3x minus 4 and plus c तो आप देख रहे हैं अगर आपको फर्मूला याद है यह दोनों तो आपको यह questions बहुत ही आसानी शबनेगे लेकिन उससे पहले आपको यह फर्मूला याद होना बहुत जरूरी है और याद रखना बहुत आसान है e to the power ax same same divided a square प्रस b square यह a square प्रस b square same लिखा गया दोनों में ही अब यह a is के साथ बुना होगा जो यहां लिखा जा चुका है गोर कर यह a sin bx plus c and a cos bx plus c minus bb तो दोनों यह होना है और अब sin का integration बोल दीजिए cos bx plus c minus cos bx plus c minus में है and cos का integration plus sin bx plus c होता तो वह यहां लिखा हुए बहुत ही आसान से यह फर्मूला आपको य जाद कर जाओ फिर यह question आपको बहुत ही fast बनेगा बहुत ही fast तो अब next problem next problem भी आप देख सकते हो किसी तरह का जो भी question इस पर देगा आप बहुत आसानी से solve कर सकते हैं ट्रिक बहुत सारा आएगा अभी तो यह trick start हुआ है अभी हम लोग pattern 5 ही पहुंचे हैं बहुत सारे pattern अ अब यहां अगला question e2 the power minus 2x दे दिया and cos 4x plus 5 दे दिया dx कोई जरुई नहीं 5 एक ही काई difference हो कुछ भी हो सकता है 7 भी अब इसको बनाना है कि e2 the power minus 2x लिखा गया नीचे minus 2 का whole square plus 4 का square तो क्या हो गया 16,4,b 20 and यहां पर दोता है 8 एक जगा minus 2 है तो minus 2 cos 4x plus 7 और आप पड़ चुके हैं plus यहां रहेगा and b,b की जगा पर 4 रहेगा and cos का integration sign होता है तो थोड़ा मनीचे यहां लिख देते है sign 4x plus 7 and plus c outside हो गया तो देखिए यह question आपको बहुत ही आसानी से solve हो गया यह problem आपको बहुत ही आसानी से solve हो गया ऐसे सभी problems को आप लोग fastly solve कर सकते हैं तो चलिए अब आपके लिए 2-3 हम homework छोड़ देते हैं उस questions को आप solve कर लीजिए homework को अगर यह formula आपको याद हो जाए तो फिर पुरंद से आप comment box में इसके जवाब लिख देंगे और जब जवाब लिखेंगे तो तुराशा हम देखेंगे तो लगेगा हाँ बच्चे पढ़ रहे हैं वीडियो देखने के बाद comment जरूर क्या कीजिए देखें यहां homework है first number question e to the power 3x and यहां cos लेगर दे दिये आपको 5x minus 4 dx second e to the power 2x cos 3x minus 7 dx and 3 number e to the power 4x cos 3x plus 5 dx and 4 number of question है e to the power 4x sin यहां पर दे दिया आपको 5x minus 7 dx and 5th number हो गया e to the power 6x and sin 3x plus 8 dx so yeah these five question are homeworks यह सभी आपके लिए homeworks है और इसका सारा का answer आप comment box में जरूर क्योंब बताएए और video कैसा लगा यह भी comment में लिखिए और अच्छा लगे तो जरूर इसके link को अपने whatsapp अपने facebook अपने messenger अपने किसी अन social site के द्वारा किसी group में किसी friend में और कुछी अपने junior friend के बीच और हर किसी के बीच आप share करने का इसे पोसिस कीजिए यह इस channel के लिए फाइदे बंद होगा तो तब तक के लिए आपको बहुत धन्यवाद के साथ जैहिंद मिलते हैं अगले shortcut trick में च्मुर करता हैं अपीर से थाब में का Hmmm